उत्तर प्रदेश में बीजेपी सरकार बनने के बाद से ही भगवा रंग में इमार्तों, बसों और टॉलेट को रंगने के बाद अब टोल प्लाजा भी भगवा रंग में रंगे जा रहे हैं मुझफर नगर सारनपूर हाईवे पर इस्थित फोर्ड लेंड टोल प्लाजा को अब भगवा रंग में रंगा गया है हाला कि अभी ये टोल प्लाजा ट्रायल के लिए खोला गया है इसे अभी प्रदेश सरकार की ओर से थ्री नोटिफिकेशन का इंतिजार है सरकार की ओर से अनुवती मिलने के बाद इसे जनता के लिए खोल दिया जाएगा इस मामले में टोल प्लाजा के सीनियर मेनेजर इतेंद सिंका भी कहना है कि टोल प्लाजा को सरकार की ओर से थ्री नोटिफिकेशन का इंतिजार है पर्मीशन मिलने के तुरन बात इसे शुरू कर दिया जाएगा वहीं भगवा रंग के मामले पर उनका कहना है कि ये आर्किटेक्ट का डिजाइन है इसमें कुछ अलग से नहीं किया गया है तोल प्लाजा का रंग भी इसकी डिजाइन का ही हिस्सा है